तो आज का टॉपिक जो है वो है अक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन। मतलब अक्यूट मैंने आपको बता दिया कि जो इन्फेक्शन क्या अभी स्टार्ट ही हुई है, मतलब सिक्स मंथ हुए हैं, उसको हम लोग कहते हैं अक्यूट। और क्रॉनिक का मतलब होता है मोर देन सिक्स मंथ या वन ईयर, वन ईयर हो गया या टू ईयर हो गया, दो साल हो गए, तीन साल हो गए, उसको हम लेते हैं क्रॉनिक। तो अक्यूट का मतलब अभी स्टार्ट हुई, रेस्पिरेटरी मतलब क्या होता है रिलेटेड टू लंग्स, और इन्फेक्शन मतलब आपको पता होगा जो इन्फेक्शन हुई है, मतलब जो जो लंग्स की इन्फेक्शन क्या है अभी क्या है स्टार्ट ही हुई है, अक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन। इसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग बोलते हैं ए आर आई, ठीक है। अगर आपको आगे, ठीक है, ए आर आई, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन क्या है, क्या है इसकी परिभाषा कि अक्यूट रेस्पिरेशन इन्फेक्शन क्या होती है, ये नॉर्मल जो ब्रीदिंग होती है पर्सन की उसको क्या है ये इंटरफेयर करती है। जो पर्सन पेशेंट होता है वो क्या करता है, नॉर्मल ब्रीथ नहीं कर पाता है। क्यों नहीं ब्रीथ कर पाता? क्योंकि क्या है उसके रेस्पिरेशन में या फिर कोई बैक्टीरिया या या फिर उसके लंग्स में बैक्टीरिया या किसी वायरस ने क्या अटैक किया है, ठीक है, तो उसकी वजह से वो क्या है प्रॉपरली ब्रीथ नहीं कर पा रहा है, ठीक है। जो ये इन्फेक्शन होती है वो ज़्यादा होती है बच्चों में होती है, ठीक है, क्योंकि बच्चों को नहीं पता था कौन से एरिया में जाना है कौन से एरिया में नहीं जाना है। अगर किसी अनपोल्यूटेड वाले एरिया में जा रहे हैं तो वहाँ पर कैसे जाना है। तो इसकी मो मोस्टली जो होती है बच्चों में होती है और जिनका इम्यून सिस्टम लो होता है उन पेशेंट्स को भी ये अक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होती है। अब रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन ये देखो, ये आपका लंग्स है, ठीक है, इसमें जब आपने सांस ली तो क्या है जितने भी वायरस है और बैक्टीरिया है वो क्या है लंग्स में चले जाते हैं। अब सिम्टम्स क्या है, ठीक है, तो सिम्टम्स का मैंने आपको कई बार बोल दिया, अब आप मेडिकल टर्म्स यूज़ करो। सिम्टम्स क्या है, जैसे क्या है कंजेशन, उनको सांस लेने में दिक्कत आती है, ऐसा लगता है कुछ भरा भरा बलगम टाइप, ठीक है। और जो नेज़ल कंजेशन साइनोटोसिस, जो उनकी नाक में साइनस होता है उसमें क्या है आ, उसमें इंफॉर्मेशन हो जाती है, ठीक है, या फिर फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाती है। दूसरा सिम्टम्स क्या है, जिस पेशेंट को अक्यूट ए आर आई होगा, अक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होगा, उनके नोज़ में, उनके साइनस के इन्फेक्शन हो गई, ठीक है, तो नोज़ में क्या है पानी बहना शुरू हो जाता है, रनी नोज़ हो जाता है, खांसी आती है, कफ हो जाता है, सोर थ्रोट गले में, क्योंकि रेस्पिरेशन कहाँ से जा रही है, गले से होते हुए जा रही है, ट्रैकिया से होते हुए जा रही है, ठीक है। ट्रैकिया पता है ना आप लोगों को, what is trachea? Trachea क्या है बच्चे?
मैम जो फेफड़ों तक जाता है गले से होके दो।
हाँ, जिसमें हम सांस की नाड़ी जिसे हम बोलते हैं, जो गले से होते हुए फेफड़ों तक जाता है, ठीक है। तो ट्रैकिया सोर थ्रोट इन्फेक्शन हुई है तो वो कहीं ना कहीं आपके जो गले में है उसको प्रॉब्लम कर सकती है, गले में खराश हो सकती है, बॉडी एक बदन में दर्द होंगे, आपकी बॉडी में क्या है बैक्टीरिया गया है, उससे क्या फीवर भी आ सकता है, तो इसकी वजह से क्या है बॉडी एक होगा, बहुत ज़्यादा पेशेंट को थकावट रहेगी क्योंकि रेस्पिरेशन प्रॉपर नहीं ले पा रहा है पेशेंट, ठीक है, ब्रीथ प्रॉपर नहीं कर पा रहा है, तो क्या होगा पूरी बॉडी में क्या है सर्कुलेशन नहीं हो पा रही है ब्लड की, जिसकी वजह से क्या है ऑक्सीजन नहीं आ, आ, मिल पा रही है एचपी में, ठीक है, पूरी बॉडी में, तो उसकी वजह से क्या है पेशेंट को फैटीग होगा, थकावट वगैरह फील होगी, ठीक है। अगर आपको ये चीज़ें नीचे देखी हुई चीज़ें जो मैं वही बताऊंगी, अगर उसका कुछ सिम्टम्स आते हैं तो फटाफट आपने क्या डॉक्टर्स को कॉल करना है। जैसे क्या फीवर क्या होता है 103 डिग्री फ़ारेनहाइट से बढ़ जाता है या फिर पेशेंट को ठंड लगती है तो हम लोग फटाफट डॉक्टर को बुलाएंगे, ठीक है। डिफ़िकल्टी इन ब्रीदिंग, एक होता है ब्रीदिंग आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है, थोड़ी लंबी लंबी सांस ले, एक बिल्कुल ही ब्रीदिंग नहीं आ रही, डिफ़िकल्टी हो रही बहुत ज़्यादा, इसका मतलब क्या है जो इन्फेक्शन है वो बहुत ज़्यादा सीवियर हो चुकी है, तो फटाफट कॉल करेंगे या फिर हॉस्पिटल में जाएंगे। चक्कर आना, ठीक है, इसका मतलब चक्कर आने का मतलब ये हुआ कि जो ऑक्सीजन का लेवल है ब्लड में वो बहुत ज़्यादा कम हो चुका है, ठीक है, तो इसकी वजह से बा, बाकी जो वाइटल ऑर्गन्स है वो क्या है अपना काम करना बंद कर सकते हैं, ठीक है, तो उस क्योंकि उनको ऑक्सीजन ब्लड में ज़्यादा चाहिए होती है, तो उससे क्या है चक्कर आना शुरू हो जाएगा। और जब चक्कर आना ऑक्सीजन नहीं मिलेगी प्रॉपर तरीके से और हम लोग उसको ध्यान भी नहीं देंगे इन सब सब सिम्टम्स का, तो पेशेंट क्या है बेहोश हो जाएगा, लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस। अब ये दो पार्ट में हम लोग रेस्पिरेशन बांटा गया है, ठीक है। ये देखो नेजल से गया, ये ट्रैकिया, ठीक है, उसके बाद में ये लंग्स, दोनों तरफ टू लंग्स होते हैं हमारे, ठीक है, ये ब्रोंकाई, ठीक है। अब दो पार्ट में बांटा गया है, इसको दो पार्ट में डिवाइड किया। अब जो इससे ऊपर है वो है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक और जो इससे नीचे है वो है लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक। आपको मेरा कर्सर दिख रहा है? कर्सर दिख रहा है बच्चे?
यस मैम देखिए।
ठीक है, इसके ऊपर जो है इसको हम बोलते हैं अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक और जो ये नीचे होता है इसको बोलते हैं लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक।
Yes ma'am.
अब अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक में क्या आता है, नेजल कैविटी, यहाँ पर, तो यहाँ पर ही साइनस होते हैं, ठीक है, इसमें इन्फ्लेमेशन हो जाती है, ठीक है, नेजल कैविटी, ये आपका फेरिंग्स है, ठीक है, और ये लेरिंग्स है, ठीक है, और ट्रैकिया ये रहा, ठीक है, और ये प्राइमरी ब्रोंकाई है, ठीक है, और ये लंग्स है पूरा।
ठीक है, समझ में आया? तो दो पार्ट्स में डिवाइड होते हैं। अब कॉजेज क्या है, कारण क्या है, क्यों होता है ये, ठीक है। अब दो पार्ट में मैंने आपको बताया, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक, इनके डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। अब जैसे अक्यूट फेरेंजाइटिस, फेरेंजाइटिस मतलब क्या होगा कि ये जो पार्ट है फेरेंजियस है, इसकी इन्फ्लामेशन होगी, क्योंकि बैक्टीरिया ने अटैक किया तो इसकी क्या है, इन्फ्लामेशन हो गई है। नेक्स्ट है अक्यूट ईयर इन्फेक्शन, तो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक के पास ही, कान के पास ही, नाक के पास थोड़ा साइड में ही एयर होते हैं, तो वहाँ पर क्या फिर कान की इन्फेक्शन है वो जाके कहाँ चले गई है, आपके नाक में या फिर आपके गले में, ठीक है, तो उसको बोलते हैं, उसकी वजह से भी अक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो सकती है। कॉमन कोल्ड, ठीक है, उनकी हमारा नेज़ल यहाँ पर है, ठीक है, नेज़ल कैविटी है, तो बैक्टीरिया जब गया है तो यहीं से गया है, तो यहाँ पर क्या है, कॉमन कोल्ड मतलब पेशेंट को रनिंग नोज हो सकता है। Causes of lower respiratory infection, जैसे ब्रोंकाइटिस, जैसे हमने ये पढ़ा कि यहाँ पर ब्रोंकाई है, ठीक है, तो बैक्टीरिया गया है वो यहाँ पर जाके इन्फ्लामेशन कर रहा है, inflammation of the bronchi is known as bronchitis. Pneumonia, pneumonia में क्या होता है कि जो मोस्टली इन्फ्लामेशन हो जाती है लंग्स की, इस और उसमें क्या होता है लंग्स में फ्लूइड, ठीक है, पानी भर जाता है, ठीक है, ये सिवियर कंडीशन होती है, तो उसकी वजह से क्या है निमोनिया, निमोनिया की वजह से भी अक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो सकती है। नेक्स्ट है ब्रोंकोलाइटिस, ठीक है, ब्रोंकोलाइटिस में भी इन्फ्लामेशन हो जाती है ब्रोंकाई की, ठीक है, तो ये है आपके कॉजेस अपर एंड लोअर। अब डायग्नोज कैसे करेंगे हम, क्या करेंगे, जो लंग्स है, ठीक है, उसको स्टेथोस्कोप से क्या है देखेंगे, उसमें क्या है एबनॉर्मल साउंड आएगी, गज गज करके, जैसे लंबे को हम बोलेंगे लंबे सांस लो फिर लंबे सांस छोड़ो सांस को, जब वैसे करेगा तो क्या है अबनॉर्मल साउंड हमें स्टेथोस्कोप की मदद से हमें सुनाई देगी। और क्या करेगा, नाक के, के अंदर क्या करेगा डॉक्टर का कानों और जाकर नाक और गले में, गला, नाक और आपका कान, ये तीनों एक दूसरे से इंटरेक्ट होते हैं, ठीक है, तो नाक और कान को भी देखा गया कि, कि कान की इन्फेक्शन से तो नहीं हुआ ये सब कुछ, या फिर नाक में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, जैसे हमने साइनस पढ़ा था, साइनोटाइटिस पढ़ा था, उसकी वजह से तो नहीं है, या फिर कान में कोई इन्फेक्शन तो नहीं है जिसकी वजह से क्या है अक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट है CT scan, CT x-ray, sorry x-ray में ये देखेंगे कि कितनी सिवियरिटी से लंग्स जो है वो इफेक्ट हुए, कितनी इन्फेक्शन फैल चुकी है। अगर उसमें सिटीज़ में भी हमने फिर उसका हमें सीटी स्कैन करवाएंगे, सीटी स्कैन में प्रॉपरली उसके जितने टिश्यूज, ब्रोंकाई, वो सब कुछ उसमें दिख जाए कितने इफेक्ट हुए हैं, ठीक है। फिर उसके बाद में हम लोग क्या है लंग्स के इन्फेक्शन को पल्स ऑक्सीमीटरी, पल्स ऑक्सीमीट्री आपको पता होगा, जैसे अभी रिसेंट भी चल रहा है, पल्स ऑक्सीमीट्री में हमें ये पता लग जाएगा कितनी अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है ब्लड में, ठीक है, ब्लड में क्या है कितनी ऑक्सीजन चल रही है।
ठीक है, कितनी ऑक्सीजन क्या है ब्लड में है, ठीक है, वो हम पल्स ऑक्सीमीटर से देख लेंगे, ठीक है। और क्या है, आपके नाक या मुंह में डॉक्टर क्या है स्वैब लेके देख सकता है कि कौन सा बैक्टीरिया जो है आपकी बॉडी के अंदर या कौन सा वायरस है आपकी बॉडी के अंदर जा रहा है। उसको जो नाक और मुंह से क्या है हम लोग जो स्वैब लेके उसको हम लोग जांच में भेज देंगे लैब में कि बैक्टीरिया कौन सा है, उसका उसका कल्चर होगा कि कितनी ग्रोथ हुई है उसकी और वायरस की कितनी ग्रो, ग्रोथ हुई है वो देखने के लिए, ठीक है। ट्रीटमेंट में हम लोग मोस्टली क्या करते हैं, ट्रीटमेंट में हम ये देखते हैं नेजल, हम लोग ट्रीटमेंट में क्या करेंगे, नेजल डीकंजेशन देंगे। मतलब क्या है, ऐसे कोई भी डीकंजेशन करेंगे, क्योंकि हमने ये देखा इन्फ्लामेशन हुई है, इन्फ्लामेशन मतलब सूजन आई है, ठीक है, ब्रोंकाइटिस में या ट्रैकिया में, तो उसको कम करने के लिए क्या है हम लोग कोई भी एंटी जो है कंजेशन वगैरह डीकंजेशन कंजेस्टेंट हम लोग नेजल डीकंजेशन देंगे, जिससे क्या है इन्फ्लेमेशन जो है वो कम हो, ठीक है, और जो ब्रीदिंग है वो इम्प्रूव हो, मतलब जो पेशेंट क्या है आसानी से सांस ले सके। उसके बाद में स्टीम, पेशेंट को क्या है स्टीम देंगे, भाप लेने के लिए बोलेंगे, और क्या है उसको बोला है गार्गल करे वाटर, सॉल्ट वाटर से, जिससे क्या है बैक्टीरिया जो होता है वहाँ पर जो उसने इन्फेक्शन की है वो क्या है डिस्ट्रॉय हो जाए, ठीक है। और क्या अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन जो है सिम्टम्स जो है वो थोड़ा सा क्लियर हो जाए। पेशेंट को अनालजेसिक, अगर पेशेंट को पेन है तो उसको अनालजेसिक देंगे, जैसे कि एसिटामिनोफेन और नसेड्स देंगे, ताकि जो पेशेंट का फीवर क्या है वो रिड्यूस हो सके, पेशेंट की बॉडी एक हमने देखा है पेन है वो क्या रिड्यूस हो सके। प्रिवेंशन कैसे रोकथाम करेंगे, ये बचपन में ही हम लोग जो इम्यूनाइजेशन चार्ट आपने पढ़ा होगा पीडियाट्रिक में भी, उसमें क्या है मीजल्स, मम्स, रुबेला, पर्टुसिस जो होते हैं ये हम लोग इम्यूनाइजेशन चार्ट में क्या है पेशेंट डॉक्टर बच्चों को शुरू से ही लगवा देते हैं बेनिफिट वैक्सीन्स, और इन्फ्लुएंजा वैक्सीन्स, न्यूमोवैक्स वैक्सीन भी हम पेशेंट को ये लगा देते हैं, ठीक है। तो ये था आपका अक्यूट रेस्पिरेटरी।